Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे मलेरिया का कंप्लीट Treatment कि भाई कई लोगों के मन में कंफ्यूजन होता है कि Lariago कब चलानी है या आर्थमीटर लुमीफेंट्रिन की टैबलेट कब चलानी रहती है। सब मलेरिया के लिए आते हैं तो आदमी समझ नहीं पाता कब कौन सी टैबलेट दी जाती है। तो इसमें मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ओरल Treatment बताऊंगा, इंजेक्टेबल नहीं बताऊंगा। तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाए। अगर एक आम आदमी है तो वो जानकारी पर्पज़ के लिए वीडियो देख सकता है, क्योंकि कोई भी दवा बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं यहाँ पे। दोस्तों मलेरिया किसी भी व्यक्ति को हो जाता है तो उसके कारण लक्षण, इस पर मेरा वीडियो है, आप वो देख लेना। बट Treatment की बात की जाए तो Treatment निर्भर करता है कि मलेरिया किस टाइप का है, क्योंकि मलेरिया सिर्फ एक नहीं होता है, फैल्सीपेरम भी होता है और वाइवैक्स भी होता है। प्लाज्मोडियम जो पैरासाइट होता है उसके टाइप्स होते हैं, हर व्यक्ति के शरीर में कोई सा भी हो सकता है। ये पता कब चलता है? जब जांच की जाती है। जांच में दिखा के आता है रिपोर्ट में कि भाई प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, पी वाइवैक्स या पी फैल्सीपेरम। तो सपोज अगर किसी को प्लाज्मोडियम वाइवैक्स का इन्फेक्शन है, उसका मलेरिया का इन्फेक्शन है, तब वहाँ पे Lariago DS टैबलेट चलाई जाएगी। और ये जो Lariago DS टैबलेट है, इस पर मेरा वीडियो है, आप देख लेना, डिटेल वीडियो है। तो यहाँ पे लैरियागो के अंदर होता है क्लोरोक्विन फॉस्फेट 500 मिलीग्राम की टैबलेट। ये 5 गोलियों का पूरा एक किट आता है, वो चलाई जाती है, ठीक है। इसमें कैसे दी जाती है ये टैबलेट को कि भाई 500 मिलीग्राम की एक टैबलेट देते हैं, उसके बाद 6 घंटे के बाद एक दूसरा टैबलेट, और फिर 6 घंटे के बाद दूसरा टैबलेट, तीसरा टैबलेट, और फिर अल्टर मतलब कि अगले दिन और फिर तीसरे दिन एक एक गोली दी जाती है दिन में एक बार। तो इस तरह से ये पूरा कंप्लीट डोज हो जाता है, 3 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। साथ में प्रामाक्विन की 15 मिलीग्राम की गोली दी जा सकती है पर डे, एक गोली पंद्रह, 10 से 15 दिन तक। तो ये कवर हो जाता है पूरा मलेरिया वाइवैक्स का। अगर किसी व्यक्ति को प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम का है मलेरिया है तो क्या करेंगे, वहाँ पे लूमिरेक्स, लूमिरेक्स टैबलेट चलता है, उसका पूरा किट आता है, ठीक है। लूमिरेक्स के अंदर क्या होता है, आर्थमीटर होता है, लूमिफेंट्रिन होता है। आर्थमीटर 80 मिलीग्राम होता है और लूमिफेंट्रिन 480 मिलीग्राम होता है। और इसकी स्ट्रेंथ अलग अलग होती है, ठीक है, अलग अलग होती है। ये 480 से ढाई सौ, दो सौ साठ भी हो सकता है, इस तरह से ये हो सकता है। लेकिन ये डिपेंड करता है पेशेंट के वेट, उसकी एज के ऊपर। इसका सिरप भी आता है। तो अपन मान के चलते हैं किसी व्यक्ति का वजन 50 किलो है, उसकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है, तो वहाँ पे अपन को ये देना होगा क्या, lumerex 80। तो इसको भी यही दोस्तों एक टैबलेट दी जाती है। अगर फैल्सीपेरम का मलेरिया होगा तो एक टैबलेट देने के बाद उसके 8 घंटे बाद दूसरा टैबलेट दिया जाता है, और फिर 2 दिन तक सुबह शाम गोली दी जा सकती है, एक एक गोली, ठीक है। उसमें 12 घंटे का अंतराल रहेगा। साथ में एक मेलरेट टैबलेट दी जा सकती है सिंगल डोज, इससे ये मलेरिया का फैल्सीपेरम ये ख़त्म हो जाता है। साथ में कुछ दूसरी दवाइयाँ चलाई जा सकती हैं, जैसे कि भाई बुखार आ रहा है तो पैरासीटामोल दे दो 500 मिलीग्राम का सुबह शाम, ताकि बुखार कम हो जाए। गैस बन रही तो एसी लोग दे दो।
और अगर किसी को उल्टियाँ हो रही हैं तो डोमपेरिडोन ये दिया जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से पूरा कंप्लीट मलेरिया का ट्रीटमेंट ओरली तो हो जाता है। उसके अलावा अगर नहीं मिल रहा आराम तो फिर वहाँ पे इंजेक्शन को लगाया जाता है, अल्फा बीटा अर्थमीटर ये सब लगाए जाते हैं। अल्फा बीटा अर्थमीटर इंजेक्शन के ऊपर मेरा वीडियो है, आप देख लेना, वो डिटेल में बताया उस इंजेक्शन के बारे में मैंने। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि कब कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ से लाइक करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।